तो आगे देखो, अब मैं वैल्यूज पुट कर रहा हूँ इसमें। वैल्यूज में देखो क्या होगा कि पहला आपके पास, जैसे मैंने कहा मोलैलिटी निकालो, मोलैलिटी, ठीक है। तो मोलैलिटी का फॉर्मूला क्या होता है, W B into thousand upon M B into W A, ठीक है। अब मैंने कहा था वेट कितना है, टेन ग्राम है, into thousand upon molar mass अभी निकाला था हमने one eighty into weight of solvent आपके पास नाइन्टी ग्राम। इसको सॉल्व करके हम निकाल सकते हैं, वन जीरो से वन जीरो, वन जीरो से वन जीरो, ठीक है। अब ये एट्टी नाइन जा कितना होता है, ये hundred upon, one eighty, one sixty two होता है, ठीक है। इसको डिवाइड करेंगे तो आपका आंसर आ जाएगा, ठीक। तो ये पहला स्टेप है, कब, जब हम मोलैलिटी निकाल रहे हैं, ठीक। तो मोलैलिटी हो गई हंड्रेड अपॉन वन सिक्सटी सिक्स। अब सेकंड स्टेप आता है आपका, second step is molarity. Molarity में क्या करेंगे, देखो मोलैरिटी में एक चेंज है, W B into thousand upon M B. तो ये तीन तो सेम है, देखो एक चेंज है वॉल्यूम का। तो वॉल्यूम के लिए हम क्या करेंगे, density is equal to mass upon volume. तो वॉल्यूम इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, मास अपॉन डेंसिटी। मास आपके पास है हंड्रेड ग्राम और डेंसिटी आपको दी हुई थी, डेंसिटी देख लेता हूँ मैं, वन पॉइंट टू दी है कि कितनी दी है डेंसिटी, डेंसिटी इसमें दी है आपको वन पॉइंट टू, ठीक है। तो ये हो जाएगा वन पॉइंट टू। अब इसको यहाँ रख दो, बाकी कुछ चेंज नहीं है। देखो केवल डेंसिटी का मतलब क्या है, जहाँ पे आपको वॉल्यूम यूज करना है और मास में दिया है solution, तो मास के solution को किसमें चेंज करने के लिए, वॉल्यूम में चेंज करने के लिए डेंसिटी दी होगी, या अगर वॉल्यूम दिया होगा और मास में चेंज करना है तो भी डेंसिटी गिवन होगी। अब देखो वेट कितना है, ट्वेंटी है, सॉरी टेन है weight into thousand upon molar mass है आपका वन एट्टी है, इनटू अब वॉल्यूम की जगह पे आप क्या लिखोगे, हंड्रेड अपॉन वन पॉइंट टू। इसे सॉल्व मत करो यहाँ पे क्योंकि ये आराम से कैंसिल आउट हो जाएगा, ठीक है, और ये ऊपर मल्टीप्लाई हो जाएगा। तो ये आंसर आ जाएगा आपके पास टेन इंटू, इसको, अ, मल्टीप्लाई करेंगे तो ट्वेल्व अपॉन वन एट्टी, इससे ये डिवाइड हो जाएगा, सिक्स टू जा सिक्स थ्री जा, इसको करेंगे तो जीरो पॉइंट सिक्स सेवन के आसपास आ जाएगा, ठीक है। तो ये आपका क्या हो गई? मोलैरिटी हो गई। तो मैंने क्या किया देखो, जो फॉर्मूला है उसे लिखना है बस, और वैल्यूज देखनी है कि किसके लिए कौन सी वैल्यू है। वेट टेन ग्राम है, जो मॉलिकुलर वेट है वो वन एट्टी है, और वॉल्यूम आपको दिया नहीं है, उसके लिए डेंसिटी गिवन होगी जरूर। तो density is equal to mass upon volume. Density किसकी है यहाँ पे? solution की डेंसिटी गिवन है, तो मास भी हमने किसका यूज करना है? solution का मास यूज करना है अपॉन वॉल्यूम ऑफ solution. तो volume is equal to mass upon density, इतना। तो ये दोनों समझ में आ गया आपको? बताओ इसमें कोई डाउट है किसी को?
No sir.
Okay, no, very good. तो हम आगे बढ़ जाते हैं। अब देखो इसमें आ, इसके बाद इसको पूछा हुआ आपके पास मोल फ्रैक्शन। देखो मोल फ्रैक्शन दोनों का पूछा आपको, तो आप एक का भी निकालोगे तो दोनों का आ जाएगा। देखो मैंने निकाल रहा हूँ मोल फ्रैक्शन ऑफ ग्लूकोज। तो ग्लूकोज के लिए क्या होगा, देखो number of moles of glucose upon number of moles of glucose plus number of moles of water. ठीक है, अब आ, दूसरा इसमें वाटर ही है ना, हाँ ग्लूकोज इन वाटर। अब मैंने कहा था आपको नंबर ऑफ मोल्स कभी भी गिवन नहीं होते हैं, तो नंबर ऑफ मोल्स की जगह पे क्या होगा, weight of glucose upon molar mass of glucose. फिर वही हो जाएगा weight of glucose upon molar mass of glucose plus weight of water upon molar mass of water. अब देखो इसको सॉल्व करेंगे तो ये है टेन अपॉन वन एट्टी, फिर ये डिवाइडेड बाई, फिर ये तो सेम होगा ten upon one eighty plus ये है नाइन्टी अपॉन एट्टीन। इसको डिवाइड करेंगे एट्टीन फाइव या नाइन्टी हो गया। अब ध्यान रखना इसको वन जीरो से वन जीरो हटा दिया आपने। अब आपको ये पूरा सॉल्व करना है, एट्टीन को डिवाइड करो वन से तो वन जीरो, फिर यहाँ जीरो करना पड़ेगा जीरो, फिर एट्टीन फाइव या नाइन्टी होता है, ठीक है, फिर कितना हो जाएगा ये टेन, फिर एक जीरो तो एट्टीन फाइव जा। तो ये ध्यान रखो कि अब आपको ऐसे सॉल्व लिखना है zero point zero five five upon zero point zero five five plus five. अब इसको प्लस कर दो यहाँ से zero point zero five five upon five point zero five five. अब इसको यहाँ से हटा दो पहले, फिर इसे डिवाइड करो। देखो फाइव जीरो फाइव फाइव को डिवाइड करना है फिफ्टी फाइव से, पॉइंट लगाओगे एक जीरो, फिर एक जीरो लगाना पड़ेगा, फिर एक जीरो, फिर ये लगभग कितने से जाएगा, नाइन से। देखो नाइन फाइव जा फोर्टी फाइव होता है, ठीक है, तो लगभग ये नाइन से चला जाएगा, नाइन के आसपास चला जाएगा। इसका जो आंसर है आपका, ठीक है, वो मोल फ्रैक्शन का शायद इसमें हाँ जीरो पॉइंट वन वन यानी जीरो पॉइंट नाइन एट नाइन आ रहा है।
ग्लूकोज का जो है आपके पास, ग्लूकोज का है मोल फ्रैक्शन ऑफ ग्लूकोज, हाँ तो zero point mole fraction of glucose आ रहा है जीरो पॉइंट, अच्छा ये वन से जाएगा फिर, सॉरी सॉरी ये वन से जाएगा क्योंकि ये फिफ्टी है ना, फाइव थाउजेंड फिफ्टी फाइव और ये है फिफ्टी फाइव, तो ये वन से जाएगा फाइव जीरो फाइव फाइव, ठीक है। तो ये वन से जाएगा तो हो जाएगा ये zero point zero one something आएगा, ठीक। तो अब हम क्या करेंगे, जब हम वाटर का निकालेंगे तो इसको वन से माइनस कर दो बस, जो भी आपके पास ग्लूकोज की वैल्यू आएगी उसको वन से माइनस करेंगे तो आपका आंसर आ जाएगा जीरो पॉइंट वन वन आ रहा है। तो जो, आ, जो मोल फ्रैक्शन ऑफ ग्लूकोज आएगा ये आएगा zero point zero one one. तो अगर मैंने कहा मोल फ्रैक्शन ऑफ वाटर तो आपको पूरा नहीं निकालना इससे, हम क्या करेंगे one minus zero point zero one one, ठीक है, इसको वन से क्या करेंगे माइनस कर दो पॉइंट जीरो वन वन, तो टेन में से वन गया नाइन, फिर ये नाइन में से वन गया एट, ये नाइन में से जीरो गया नाइन पॉइंट जीरो, ठीक है। तो ये ध्यान रखना आपने। तो जो वाटर है वो आ गया zero point nine eight nine और ग्लूकोज आ गया है जीरो पॉइंट जीरो वन वन। तो कभी भी अगर आपको मोल फ्रैक्शन दोनों का पूछा है तो आपको एक का निकालना है, और हमें पता है कि जो दोनों का प्लस होता है वो आंसर वन आता है। तो एक का निकालोगे आप, दूसरा क्या हुआ खुद ब खुद निकल जाएगा। तो ये रिप्लाई करके बताओ मुझे अब ये आया या नहीं आया समझ में। हाँ ओके, पर ये कॉन्सेप्ट मेन है, पहले कॉन्सेप्ट समझ में आया सबको? ओके वेरी गुड। तो क्वेश्चन आंसर करना आपने रेगुलरली, इसको ट्राई करते चले जाओ, ठीक है। जितना आप लोग प्रैक्टिस करोगे वो प्रैक्टिस इंपॉर्टेंट है इसमें। अब मैं आगे बताता हूँ, ये क्वेश्चन जो नेक्स्ट है ये पूरा का पूरा इसमें थोड़ा टाइम लगेगा आपके पास। जो one point, uh, two point six है ये थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड यानी ये थोड़ा सा ज़्यादा लगता है, तो मैं आपको टू पॉइंट सेवन बताता हूँ पहले, क्योंकि इसमें ये आपको मंडे के लिए बताऊंगा, क्योंकि इसमें टाइम बहुत ज़्यादा लगेगा, टाइम लगेगा इसमें लगभग ट्वेंटी मिनट्स। ये सबसे टफ क्वेश्चन है इसका, है आसान है लेकिन आपको क्या होगा समझने में दिक्कत ना आए, तो समझने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, आ, इसको मैं टू पॉइंट सेवन को बता देता हूँ आपको, ठीक है, टू पॉइंट सेवन को, क्योंकि अभी हमारे पास दस ही मिनट बचे हैं तो दस मिनट में हो नहीं पाएगा वो सॉल्व। क्वेश्चन नंबर टू पॉइंट सेवन है, a solution is obtained by mixing. देखो आपको एक solution बना रहे हो, एक solution बन रहा है, आपको मिक्स कर, इसमें क्या क्या चीजें मिक्स हो रही है देखो, पहला है थ्री हंड्रेड ग्राम, ऑफ 25%, ठीक है। और दूसरा है इसमें आपने इसको मिक्स किया किसके साथ, 400 ग्राम, 400 ग्राम ऑफ 40% solution. आपने इन दोनों को मिक्स कर दिया। अब वो क्या कह रहा है कि परसेंटेज बताओ, मास परसेंटेज, मास परसेंटेज निकालनी हमें रिजल्टिंग solution की। तो सबसे पहले हमारा काम क्या होगा, सबसे पहले हम देखेंगे कि 300 का 25% कितना होता है। solution 1 में करते हैं बात, तो इसको करेंगे 300 का 25%, तो ये हो जाएगा दो जीरो से दो जीरो कट गया, यह आ जाएगा 75 ग्राम, ठीक है। यानी इसका मैंने कितना लिया, 75 ग्राम लिया। अब इसका निकालेंगे, देखो solution सेकंड है, solution सेकंड में मैं कह रहा हूँ 400 ग्राम में 40%, यानी forty, four hundred into forty percent, दो जीरो से दो जीरो कैंसिल आउट हो गए, फोर फोर जा सिक्सटीन यानी 160 ग्राम। यानी पहले solution का मैंने 75 ग्राम लिया और दूसरे solution का मैंने कितना लिया, 160 ग्राम लिया, ठीक है। यहाँ तक समझ में आया आपको? अगर वो कह रहा है कि इन दो solution को मैंने मिक्स किया 300 ग्राम ऑफ 25%, यानी कि 300 का 25% कितना आया, 75 आया। सेकंड है 400 का 40%, तो हमने निकाला 400 का 40% है 160 ग्राम, ठीक है। यहाँ तक समझ में आ गया सबको? यहाँ तक समझ में आया?
Yes sir.
Okay, very good. कल आपका टेस्ट होगा, ध्यान रखना है। और, अ, उसमें कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन होंगे और ऐसी मोलैलिटी, मोलैलिटी के क्वेश्चंस होंगे, ठीक है। फिर इसका जो सेकंड स्टेप होगा मंडे को बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि जो मैक्सिमम क्वेश्चन आए हैं आपके पास वो वेंट हॉफ फैक्टर से आए हैं, जो मैंने अभी छोड़ा हुआ है मंडे के लिए। आप देखो अब हमें क्या करना है, मैंने कहा आपको टोटल solution, ठीक है। टोटल solution कितना हुआ, 160 ग्राम था हमारे पास, प्लस 75 ग्राम था, इन दोनों को ऐड करके आ गया 5 और 6 प्लस 7 13, 2 प्लस, अ, 1 प्लस 1 यानी 2, इतने ग्राम, ठीक है। ये solution कौन से मिक्सिंग वाले, और एक है जो हमने टोटल solution लिया स्टार्टिंग से ही। तो टोटल solution कितना था आपके पास, पहले का था 400 ग्राम और दूसरे का था 300 ग्राम, ठीक है। तो 4 प्लस 3 यानी 700 ग्राम। तो टोटल solution था हमारे पास 700 ग्राम, उसमें से हमने मिक्स कितना किया, एक का फोर, अ, जो 400 था उसका 160 ग्राम मिक्स किया और 300 का मैंने कितना मिक्स किया, 75 ग्राम। तो ये जो मिक्सिंग करने के बाद solution आया वो कितना आया, 235 ग्राम। तो बोल रहा अब इसका मास परसेंटेज बताओ। तो मास परसेंटेज के लिए क्या होता है, जो मास जिसका पूछा हुआ उसे ऊपर रखते हैं, टोटल solution का नीचे रखते हैं इंटू 100।
ठीक है, ध्यान रखना कभी भी mass percentage of resulting solution कह रहा है वो, रिजल्टिंग solution का मास परसेंटेज। तो रिजल्टिंग में क्या था, टोटल कितना था हमारे पास, 400 ग्राम पहले वाले का, सेकंड का 300, तो 4 प्लस 3 यानी 700 ग्राम। और मिक्सचर में कितना डाला, तो 400 का तो मैंने 150 ग्राम ही इसमें डाला, और 300 का मैंने कितना डाला, 75 ग्राम डाला, तो इन दोनों को मिला के आ गया 235 ग्राम। तो मुझे पूछा गया मास परसेंटेज बताओ, तो मास परसेंटेज के लिए क्या होगा, इसको सॉल्व करेंगे, टू जीरो से टू जीरो कैंसिल आउट हो जाएँगे, सेवन को इससे डिवाइड कर दो, सेवन थ्री जा ट्वेंटी वन होता है, फिर ये ट्वेंटी फाइव हो जाएगा तो सेवन थ्री जा ट्वेंटी वन हो जाएगा, फोर फोर्टी हो जाएगा तो सेवन फाइव जा थर्टी फाइव, फिर फिफ्टी नाइन, सेवन सेवन जा, तो कितना आएगा thirty three point five seven percentage. ये कैलकुलेशन पार्ट स्ट्रांग होना चाहिए आपका, आप मैथमेटिक्स वाले हो सब लोग, तो मैथमेटिक्स में कैलकुलेशन स्ट्रांग होना चाहिए कि आप देखते ही तुरंत सॉल्व कर दो, आपको इतना ना जाना पड़े कि आप करो या जितना ज़्यादा प्रैक्टिस करोगे वो हैबिचुअल हो जाता है। आप देख के बता दोगे क्वेश्चन आपने अगर आंसर कई बार गलती से होती है तो आंसर के गलत और सही का पता चल जाता है जितनी प्रैक्टिस ज़्यादा करोगे। ठीक है, तो ये क्वेश्चन बताओ, ये समझ में आया कि नहीं आया आपको, बताओ। Okay, yes, okay Vineet, Vineet को अच्छा एक बार फिर से बता देता हूँ मैं आपको। देखो आ, कभी भी क्या होता है जब आपको क्वेश्चन पूछा गया, जैसे मैंने कहा कि मैं एक solution बना रहा हूँ, ठीक है, मेरे पास एक solution था 400 ग्राम का और एक solution था मेरे पास 300 ग्राम का, ठीक। अब ये तो पहले solution था, लेकिन मैंने क्या कहा, मैंने कहा कि यार इसका मैं पूरा नहीं डालूँगा, इसका केवल मैं कितना डालता हूँ, 40% ही डालता हूँ बस, और इसका मैं केवल कितना डालता हूँ, इसका कितना परसेंटेज लिखा था, ट्वेंटी फाइव परसेंट, इसका मैं केवल 25% ही डालूँगा, इसका 35% डाल के इन दोनों को मिक्स कर दूँगा, ठीक है। तो फिर मैंने क्या किया कि 400 का 40% निकाला 160 ग्राम और 300 का 25% निकाला 75 ग्राम, ठीक है। अब मैंने इन दोनों को मिक्स कर दिया, मैंने कहा बताओ मास परसेंटेज कितना हुआ। तो मास परसेंटेज कैसे निकालते हैं, जैसे हम लोग अपने मार्क्स की परसेंटेज निकालते हैं, ऑब्टेन्ड मार्क्स, ऑब्टेन्ड कितना है 160 प्लस 75, और टोटल कितना परसेंटेज है, देखो स्टार्टिंग में टोटल कितना था 400 प्लस 300, और इसमें से मैंने कितना मिक्स किया, इतना मिक्स किया। तो जो मास परसेंटेज होता है, मास परसेंटेज का मतलब वेट रिजल्टिंग solution का अपॉन टोटल solution इनटू 100, ठीक है। तो ये आ जाएगा आपके पास जो अभी अभी निकाला था हमने, 5 है और 3 है और ये हो जाएगा आपके पास two upon seven hundred into hundred, ठीक है। तो ये इस तरीके से निकालना है। तो हमने क्या किया कि इसकी परसेंटेज को वेट किया, मिक्स किया, पूरे को मिक्स नहीं किया। मैंने कहा 400 ग्राम तो टोटल था, लेकिन मैंने केवल 40% ही डाला बस इसमें, यहाँ पे मैंने 40% ही लिया, ठीक है। और यहाँ पे मैंने कितना लिया, यहाँ पे लिया मैंने केवल 25% ही मिक्स किया, पूरा मिक्स नहीं किया, ध्यान रखना। तो पूरा मिक्स नहीं करूँगा, बल्कि क्या करूँगा, 40% और 25% ही मिक्स करना है। इसीलिए अब जो रिजल्टिंग solution है वो कितना बना, 140 प्लस 75 ग्राम, यानी जो रिजल्टिंग solution बना वो 235 ग्राम का बना, ठीक है। तो क्लियर हुआ यहाँ तक? विनीत रिप्लाई करना। ओके, बाकी अब देखो नेक्स्ट एक क्वेश्चन कर लेते हैं, लास्ट क्वेश्चन आज का। एक है देखो क्वेश्चन नंबर 28 में है कि एन एंटी फ्रीज, मैंने आपको कहा था एंटी फ्रीज का मतलब होता है कि जो फ्रीजिंग नहीं होने देगा उसे एंटी फ्रीज कहा जाता है। एंटी मतलब फ्रीजिंग के खिलाफ है वो, यानी वो फ्रीजिंग होने नहीं देगा आपका, ठीक है। Is prepared from two, uh, two to two gram. तो जो जो आपको इन्फॉर्मेशन दी है, देखो ये इथाइलिन ग्लाइकोल दिया हुआ है C two S six O two, two point eight, ठीक है, इसे कहते हैं इथाइलिन ग्लाइकोल, इथाइलिन ग्लाइकोल। इसका आपको उसने वेट दे दिया, देखो इसका वेट दिया हुआ है इथाइलिन ग्लाइकोल का two two two, two hundred twenty two point six gram, ठीक है, पहली चीज मिल गई आपको। दूसरा उसने वाटर का वेट भी दे दिया आपको, देखो वेट ऑफ वाटर दे दिया आपको 200 ग्राम। तीसरा फिर कह रहा है वो कैलकुलेट मोलैलिटी बताओ, मोलैलिटी निकालनी है हमने। फिर वो कह रहा है डेंसिटी भी दे दी आपको, डेंसिटी कितनी दे दी है 1.072 ग्राम। और आपसे क्या भी पूछा उसने, मोलैरिटी भी पूछी है, देखो मोलैरिटी पूछी है। तो हमने क्या करना है, आप देखो मोलैलिटी भी पूछ ली, मोलैरिटी भी पूछी, अभी हमने कई क्वेश्चन ऐसे किए हैं, हमें इसकी मोलर मास की जरूरत पड़ेगी। देखो बाकी हमें सब कुछ गिवन है। देखो weight of ethylene glycol, ethylene glycol है जो, इसका वेट है two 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 point six gram. Water का वेट है, वाटर का वेट है 200 ग्राम। सिर्फ मुझे किसको चाहिए, molar mass of solute, solute हमारे पास ये है, तो मोलर मास ऑफ सॉल्यूट यानी इथाइलिन ग्लाइकोल कैसे निकालेंगे, C two S six O two, इसको मल्टीप्लाई करो, देखो two into twelve plus six into one, oxygen का सिक्सटीन होता है इंटू टू, तो ट्वेल्व टू जा twenty four plus six thirty plus thirty two यानी fifty two. Calculation part strong होना चाहिए। अब देखो ये सारी इन्फॉर्मेशन अब मैं दूसरे में पुट करके आंसर निकाल देता हूँ, और कुछ है नहीं, डेंसिटी आपको दिया हुआ है 1.072। इसी
सर सिक्सटी टू होगा।
सर सिक्सटी टू।
हाँ।
सिक्सटी टू ना, हाँ ये थर्टी टू है ना, थर्टी टू प्लस थर्टी, हाँ सिक्सटी टू, ठीक। अब इसको सॉल्व कर देते हैं। अब देखो सॉल्व के लिए क्या है, पहले मैंने कहा मोलैलिटी निकालो, तो मोलैलिटी क्या हो जाएगा, W B into thousand upon M B into W A. इसकी वैल्यू दी है आपको two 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 point six into thousand upon molar mass अभी निकाला हमने सिक्सटी, और वाटर का वेट है टू हंड्रेड ग्राम, बस ये सॉल्व हो जाएगा। मैंने कहा मोलैरिटी निकालो, तो मोलैरिटी क्या हो जाएगा, W B into thousand upon M B into volume. अब वॉल्यूम के लिए मैंने आपको कहा था डेंसिटी गिवन होगी, देखो हर हमेशा density is equal to mass upon volume, तो volume is equal to mass upon density. अब ध्यान रखना इसमें, इसमें मास क्या लेंगे, जो टोटल मास होगा, यहाँ पे बस कंफ्यूजन यही है, टोटल मास किसका two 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 point six plus two hundred, total solution का मास, मैंने कहा था ये solution का मास होगा, तो solution में solute plus solvent upon density है वन पॉइंट जीरो सेवन टू, बस आपको यहाँ पे वैल्यू पुट कर दो, two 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 point six into thousand upon molar mass अभी हमने निकाला सिक्सटी इंटू इन दोनों को प्लस करेंगे तो देखो टू टू जा फोर हो जाएगा, तो four two two point six upon one point zero seven two, ये ऊपर मल्टीप्लाई हो जाएगा। तो यहाँ से आपको मोलैरिटी निकल आएगी, और ये है आपकी मोलैलिटी एंड मोलैरिटी, ठीक है। तो ये है मैक्सिमम क्वेश्चन, मैंने आपको कहा केवल फॉर्मूले बेस्ड हैं, केवल तीन चार क्वेश्चन मिलेंगे आपको थोड़ा सा डिफरेंट बस एनसीईआरटी में, बाकी सारे के सारे क्वेश्चन क्या हैं, फॉर्मूला बेस्ड हैं। तो you must have to learn the formula, ठीक है। तो कल तैयार रहना क्वेश्चंस के लिए, यानी कि मैं आपको दस बजे के आसपास टेस्ट करूँगा, ठीक। कोई प्रॉब्लम? हाँ टाइम हो चुका है, कोई डाउट किसी को? ठीक है, तो आ, मैं मीटिंग ऑफ कर रहा हूँ इस समय, और कल टेस्ट के लिए, ठीक है। तो bye bye and have a nice day.